Hello friends, myself Dr. B. M. Singh. मैं आज आपको linkage के बारे में बताऊंगा, संलग्नता के बारे में बताऊंगा। संलग्नता क्या होती है? संलग्नता का सिद्धांत T.H. Morgan ने दिया था। संलग्नता होती है जब दो या दो से अधिक अनुवांशिक लक्षण पीढ़ी दर पीढ़ी बिना अपव्ययित हुए स्थानांतरित हो जाएं तो ये संलग्नता कहलाती है। ये संलग्नता मेंडल के चौथे नियम का अपवाद है। संलग्न लक्षणों के जीन एक ही गुणसूत्र पर उपस्थित होते हैं और वे एक दूसरे से इस प्रकार से बंधे रहते हैं कि पीढ़ी दर पीढ़ी साथ साथ यात्रा करते हैं। Bateson और Punnet ने इसे Coupling नाम दिया था। संलग्नता को याद करने का तरीका है test cross. Test cross यानी जिसमें F1 heterozygous को double recessive parent से क्रॉस कराया जाता है और उसमें एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक F2 पीढ़ी में संतान प्राप्त होती है, तो इसका मतलब उनमें रिकॉम्बिनेशन हुआ है। और यदि इससे विचलित प्राप्त होती है, इससे डेविएशन प्राप्त होता है, तो इसका मतलब उनमें linkage है, उनमें रिकॉम्बिनेशन नहीं हुआ है। T.H. Morgan ने Drosophila पर काम करते हुए ये बताया कि ये इसके संलग्नता के दो पहलू होते हैं, Coupling और repulsion. एक गुणसूत्र पर पाए जाने वाले जीनों का साथ साथ रहना, युग्मक जनन के समय भी पृथक्कृत नहीं होना, ये linkage कहलाता है। Drosophila की दो वैरायटीज, लाल आंख वाली मादा और सफेद आंख वाली नर के बीच में जब संकरण कराया गया तो F1 पीढ़ी में सभी मादा, सभी मादाएं लाल आंख वाली प्राप्त हुई। जब इनका test cross कराया गया तो F2 पीढ़ी में एक अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक के स्थान पर ग्यारह अनुपात एक अनुपात जीरो अनुपात चार प्राप्त हुआ। तो ये F2 पीढ़ी के अंदर मूल संयोजनों का नए संयोजनों से चार गुना ज्यादा प्राप्त होना ये संलग्नता को प्रदर्शित करता है। इसका मतलब F2 पीढ़ी के अंदर कोई भी सफेद आंख वाली मादा मक्खी प्राप्त नहीं होती, इसका मतलब ये संलग्नता के कारण ये चीज हुआ। संलग्नता के लक्षण क्या हैं? T.H. Morgan ने और उनके साथी Castle ने संलग्नता के निम्नलिखित लक्षण बताए। पहला है कि गुणसूत्रों पर जीन एक रैखिक क्रम में व्यवस्थित रहते हैं, यानी एक लीनियर फैशन में पाए जाते हैं। वे जीन जो संलग्नता प्रदर्शित करते हैं वो एक ही गुणसूत्र पर स्थित होते हैं और गुणसूत्रों पर जो संलग्न जीन हैं उनके बीच की दूरी संलग्नता की सामर्थ्य के व्युत्क्रमानुपाती होती है। मतलब ये कि power of linkage is equal to one upon distance of genes on chromosomes. अर्थात वे जीन जो पास-पास होते हैं वो संलग्नता दर्शाते हैं और जो दूर-दूर होते हैं वो कम संलग्न होते हैं। संलग्न जीन पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरण के दौरान मूल संयोजनों में ही बने रहते हैं, वे बदलते नहीं हैं। संलग्न जीन गुणसूत्रों पर दो प्रकार के अरेंजमेंट में पाए जाते हैं, सिस अरेंजमेंट और ट्रांस अरेंजमेंट। जैसे कि इस गुणसूत्र के अंदर हम देख सकते हैं कि ए जीन ए और जीन वन और टू दोनों ही Linked जीन है, क्योंकि वो एक गुणसूत्र पर पास-पास पाए जा रहे हैं और इसमें जीन ए और बी दो गुणसूत्रों पर हैं, अलग-अलग हैं, इसलिए वो Linked नहीं है। इसमें जीन ए और एक और दो वो एक ही गुणसूत्र पर हैं लेकिन वो दूर-दूर हैं, इसलिए वो Linked नहीं है। <clears throat> Linkage दो प्रकार की होती है, कंप्लीट और इनकम्प्लीट linkage. कंप्लीट linkage संतान में जनक के मूल संयोजन में ही प्राप्त होते हैं, जिसमें रैंडम असॉर्टमेंट नहीं होता, यानी स्वतंत्र अपव्यूहन बिल्कुल नहीं होता। <clears throat> जैसे कि गुणसूत्र की दो वैरायटीज होती हैं, ग्रे बॉडी और लॉन्ग विंग और ब्लैक बॉडी और वेस्टिजियल विंग के बीच में जब क्रॉस कराया गया तो F1 पीढ़ी की सभी संतानें ग्रे बॉडी और लॉन्ग विंग की प्राप्त हुई। और इनके अंदर जब test cross कराया गया तो उसमें 50 percent grey body long wing प्राप्त हुई और 50 परसेंट ब्लैक बॉडी वेस्टिजियल प्राप्त हुई। उनमें रिकॉम्बिनेशन का कोई भी इंडिविजुअल प्राप्त नहीं हुआ, यानी ग्रे बॉडी और वेस्टिजियल का कोई इंडिविजुअल नहीं था और ब्लैक बॉडी लॉन्ग विंग का कोई इंडिविजुअल नहीं था। इसका मतलब यह है कि इनके अंदर linkage है और कंप्लीट linkage है, हंड्रेड परसेंट linkage है। इसी प्रकार से जैसे कि इसमें इस क्रॉस में बताया गया कि इसमें ग्रे बॉडी और लॉन्ग विंग का क्रॉस इससे कराया गया है तो इसमें F1 पीढ़ी के अंदर ग्रे बॉडी और लॉन्ग विंग वाली प्राप्त हुई। लेकिन इसमें एक test cross के दौरान ये देखा गया कि जब मेल हाइब्रिड का test cross homozygous recessive से, फीमेल होमोजाइगस रिसेसिव से कराया जाता है तो उसकी संतान 50 परसेंट फिफ्टी परसेंट प्राप्त होती है, यानी उसमें रिकॉम्बिनेशन प्राप्त बिल्कुल नहीं होते। लेकिन जब इसी को मेल को और फीमेल हेट्रोजाइगस को जब मेल होमोजाइगस रिसेसिव से test cross कराया जाता है तो उसमें बयालीस, आठ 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 और बयालीस परसेंट में प्राप्त होते हैं, यानी कि रिकॉम्बिनेशन के आठ आठ प्रतिशत और प्राप्त हो गए। इसका मतलब ये है कि ये test cross में F1 पीढ़ी के अंदर इसमें पूरी तरह से ये linkage नहीं है, इसमें कुछ मात्रा में रिकॉम्बिनेशन हो रहा है, यानी आठ परसेंट नए संयोजनों का प्राप्त होना ये Drosophila के शरीर में ग्रे कलर का अवशेषी के साथ और काले कलर का लंबे अंग उनके साथ पंखों के साथ में अपूर्ण संलग्नता कहलाती है। ये ये इनकम्प्लीट linkage है इन दोनों के बीच में। संलग्नता को प्रभावित करने वाले कारक गुणसूत्र पर जीनों की दूरियों के अतिरिक्त अनेकों फिजियोलॉजिकल और एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं जो संलग्नता को प्रभावित करते हैं। जैसे जंतु की आयु, उम्र बढ़ने के साथ संलग्नता की संभावना भी बढ़ जाती है, जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे संलग्नता बढ़ती है। ताप बढ़ने पर भी संलग्नता कम हो जाती है और एक्सरे से संलग्नता भी कम हो।